Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. आज के इस video में हम एक और नई पक्की सरकारी नौकरी के बारे में बात करेंगे, permanant government job, जो कि पोस्ट आपकी रहेगी data entry operator. Data entry operator की जॉब बहुत से कैंडिडेट हैं जो इस पोस्ट पर भर्ती होना चाहते हैं, data entry operator बनना चाहते हैं। तो ये जो अपॉर्चुनिटी है ये government job है और इसमें मेल एंड फीमेल सभी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे। फीमेल कैंडिडेट भी अगर इंटरेस्टेड हैं तो अप्लाई कर सकती हैं। एज क्राइटेरिया जो रखी गई है, उम्र सीमा, ये बयालीस वर्ष है, बयालीस ईयर एज क्राइटेरिया रखा गया है। अपर एज लिमिट मिनिमम आपकी अठारह वर्ष होनी चाहिए, कम से कम आप अठारह वर्ष के हों, and maximum age बयालीस ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस यहाँ पर रिक्वायर्ड नहीं है। सो, अच्छी अपॉर्चुनिटी है एंड data entry operator की पोस्ट है, इस पर twelfth pass candidate अप्लाई कर सकते हैं। बाकी क्या अदर रिक्वायरमेंट रखी गई है या नहीं रखी गई है, सिलेक्शन प्रोसीजर में क्या रहेगा, सारा सब कुछ हम इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू जानेंगे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं video में बने रहिए। चलिए हम इसका नोटिफिकेशन देखेंगे। पहले हम vacancy डिटेल देखेंगे। तो यहाँ आप vacancy detail categories wise देख रहे हैं। अनारक्षित के लिए ग्यारह vacancy है, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए चार vacancy, अनुसूचित जाति के लिए आठ vacancy, अनुसूचित जनजाति के लिए एक vacancy है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग कैंडिडेट के लिए नौ vacancy है और पिछड़ा वर्ग कैंडिडेट के लिए सात vacancy है। टोटल यहाँ पर चालीस vacancy रखी गई है, जिसमें से तेरह जो पोस्ट रहेंगी वो फीमेल के लिए रिजर्व रखी गई हैं। फीमेल कैंडिडेट के लिए तेरह पदों पर यहाँ पर भर्ती किया जाएगा, ये रिजर्व पोस्ट रखी गई हैं। ओके, तो ये अभी हमने देखा। अब हम बात करेंगे इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो यहाँ शैक्षणिक योग्यता रखी गई है, राज्य सरकार या केंद्र सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से संस्थान से इंटरमीडिएट परिषद की इंटरमीडिएट परीक्षा मीन्स आप twelfth pass होना चाहिए, जो भी स्टेट बोर्ड या सेंट्रल बोर्ड के द्वारा। एंड वांछित योग्यता में यहाँ वांछित वांछित योग्यता मीन्स इसमें प्रेफरेंस आपको दिया दिया जा सकता है। वैसे एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर ट्वेल्थ रिक्वायर्ड रखी गई है। सो, वांछित वांछित योग्यता हम देख लेते हैं। इसमें आपका कंप्यूटर ट्रिपल सी का यहाँ D O E A C C की मान्यता हो या D O D E O A C C द्वारा वेद सब्जेक्ट्स के आ, के संबंध में आपने ओ लेवल का जो डिप्लोमा होता है आपने वो किया हो, या डी सी ए हो, या कंप्यूटर दक्षता जांच। ठीक है, तो ये आपका वांछित योग्यता है। एसेंशियल योग्यता में आपका twelfth pass रखा गया है। भारतीय नागरिक से एप्लीकेशंस इनवाइट किए जा रहे हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर देखेंगे।
यहाँ आप ये और देख लीजिए आरक्षण, क्योंकि ये जो vacancy है बिहार स्टेट से है तो बिहार राज्य के जो रिजर्व कैंडिडेट है उनको तो आरक्षण मिल जाएगा, लेकिन अदर राज्य के, बिहार स्टेट के बाहर के जो कैंडिडेट होंगे, अदर स्टेट के जो होंगे, उनको आरक्षण नहीं मिलेगा, वो अनरिजर्व कैंडिडेट या अनरिजर्व कैटेगरी में आवेदन करेंगे। ओके, एंड अब हम बात करेंगे इसके सिलेक्शन प्रोसीजर की और एज क्राइटेरिया की। तो एज क्राइटेरिया, अब देखिए आप यहाँ पर टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री देख रहे हैं, तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि अब यहाँ पर जो टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का ये जो नोटिस स्टार्टिंग में आया था, बट यहाँ आपका जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड हो गई और फिर से इसके फॉर्म ओपन किए गए हैं रजिस्ट्रेशन। अभी मैं आपको इसकी ऑफिशियल साइट पर बता दूंगी last date and opening date, ठीक है। तो मिनिमम एज आपकी अठारह होनी चाहिए, मैक्सिमम आपकी अनरिजर्व है मेल कैंडिडेट तो सैंतीस होना चाहिए, सामान्य में फीमेल कैंडिडेट, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, मेल फीमेल इनके लिए चालीस होनी चाहिए, बाकी S C S T male female के लिए बयालीस वर्ष रखी गई है upper age limit. Selection procedure में आपका यहाँ पर एग्जामिनेशन होगा, एमसीक्यूज टाइप एग्जाम होगा, हिंदी और इंग्लिश में आपका एक टेस्ट भी होगा, जो स्किल टेस्ट जो रहता है वो भी होगा। तो रिटन एग्जामिनेशन आपका एमसीक्यूज रहेगा एंड कंप्यूटर नॉलेज आपको होनी चाहिए, हिंदी का जो आपकी टाइपिंग है वो यहाँ पर मांगी जाएगी। प्रारंभिक परीक्षा एमसीक्यूज टाइप है, प्रत्येक प्रश्न के लिए आपको एक उत्तर का चयन करना होगा करेक्ट का। परीक्षा आपकी दो घंटे की रहेगी, सौ प्रश्न उसमें आपसे पूछे जाएंगे। प्रारंभिक परीक्षा कुल चार सौ अंकों की होगी, सौ प्रश्न पूछे जाएंगे जो चार सौ के होंगे, यानी ईच क्वेश्चन फोर मार्क्स का, हर एक क्वेश्चन चार अंक का रहेगा। नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी, अगर आप रॉन्ग आंसर देंगे तो एक आंसर एक नंबर आपका कट कर लिया जाएगा। आपका जो एग्जाम है आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में से जो भी लैंग्वेज में आप देना चाहें आप दे सकते हैं। प्रारंभिक जो आपकी परीक्षा है इसमें आपसे सामान्य अध्ययन के चालीस क्वेश्चन आएंगे, सामान्य विज्ञान एवं गणित के तीस क्वेश्चन, मानसिक क्षमता जांच और तार्किक विचार के तीस क्वेश्चन किए जाएंगे, ठीक है। इसके बाद आपका डिटेल सिलेबस भी आप इसमें देख सकते हैं, नोटिफिकेशन में पूरा बताया गया है। तो ये आपका सिलेक्शन प्रोसीजर जिसमें आपका रिटन एग्जामिनेशन रहेगा। परीक्षा शुल्क देख लीजिए, जो बिहार स्टेट के अनारक्षित कैंडिडेट होंगे और राज्य के बाहर के किसी भी कैटेगरी के कैंडिडेट हो, मेल फीमेल सभी के लिए छह सौ रुपये रहेगी। सो अदर स्टेट के कैंडिडेट भी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। अब जो बिहार स्टेट के रिजर्व कैंडिडेट होंगे उनको सिर्फ डेढ़ सौ रुपये फीस पे करनी होगी। ओके, अब इसके हम opening date and closing date देख लेते हैं, क्योंकि जैसा मैंने बताया फॉर्म रीओपन हुए हैं। तो चलिए हम इसकी वेबसाइट पर देखेंगे। तो यहाँ आप देख रहे हैं हम इसकी ऑफिशियल साइट पर हैं, आप साइट देख सकते हैं, ठीक है। अब इसमें आप देखेंगे Advertisement number zero three slash two thousand twenty three, ये टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का नोटिस है, लेकिन यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन है वो फिर से ओपन हुए हैं। Start date and time of online application for registration उनतीस नवंबर उनतीस नवंबर से स्टार्ट हो गए हैं एंड इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट तेरह दिसंबर दो हज़ार चौबीस है। पहले इसके एप्लीकेशन एक महीने के लिए ओपन हुए थे, फिर क्लोज हो गए थे, लेकिन अब फिर से ओपन हो गए हैं उनतीस नवंबर से तेरह दिसंबर दो हज़ार चौबीस तक। और एग्जामिनेशन फीस पे करने की लास्ट डेट पंद्रह दिसंबर दो हज़ार चौबीस है। ओके, तो अभी यहाँ फिर से ओपन हो चुके हैं। तो नोटिफिकेशन जो हमने डिटेल देखा उसमें वही डेट मेंशन है, लेकिन आप इसकी वेबसाइट पर आकर के चेकआउट कर सकते हैं। इसकी लास्ट डेट तेरह दिसंबर दो हज़ार चौबीस कर दी गई है। और ये सिर्फ एक ही पोस्ट के लिए नहीं है, बहुत से अलग अलग पदों पर भर्ती आई हुई थी। सभी नोटिफिकेशंस जो थे, कम से कम पाँच से छः नोटिफिकेशंस होंगे जिनको फिर से रीओपन किया गया है। तो अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं सब पर आपको अलग अलग वीडियो अपलोड कर दूंगी कौन कौन सी पोस्ट के लिए रीओपन हुए हैं। और इनमें सभी टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट सभी के लिए वैकेंसीज है। अच्छी अपॉर्चुनिटी है, अप्लाई नहीं किया हो तो कर दीजिएगा। यहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और जो पहले अप्लाई कर चुके हैं उनको फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ओके, अब आप यहाँ देखेंगे वेबसाइट, तो बिहार विधानसभा सचिवालय की वेबसाइट पर जब आप आएंगे और यहाँ पर आप ये जो नोटिफिकेशन है इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा, जिसमें आपको इसका अपडेट दिया गया है कि रीओपन किए जा रहे हैं। चलिए मैं आपको ये भी डाउनलोड करके बता देती हूँ। देखिए, हमने ये ओपन किया और यहाँ इन्होंने बताया हुआ है कि ये जो एडवर्टाइजमेंट नंबर है, ये देखिए, ये सभी एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर आपके आठ एडवर्टाइजमेंट नंबर दिए गए हैं। तो आठ जो भर्तियां आई हुई थी उन सभी पर फॉर्म फिर से ओपन हो गए हैं, रजिस्ट्रेशन फिर से ओपन हो गए हैं। अभी हमने zero three two thousand twenty three वाले का देखा, data entry operator. बाकी ये सभी अलग अलग पोस्ट के लिए है, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट सभी यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। सो जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहें अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन प्रारंभिक तिथि, लास्ट तिथि जो अभी हमने देखी थी सेम वही यहाँ पर दी गई है। सो, अच्छी अपॉर्चुनिटी है ट्वेल्थ पास कैंडिडेट के लिए और सभी पोस्ट के लिए। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। एंड अदर स्टेट के कैंडिडेट भी इस vacancy के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.